नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे daily current affairs में 10th September 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPSI, Delhi police and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग अवेयरनेस के लिए भी यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। Now we have to discuss about national affairs. राष्ट्रीय मामलों में पहली महत्वपूर्ण खबर है IIT Madras best institute in NIRF ranking, यानी यह सिक्स एडिशन था इंडियन इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, इसको कहते हैं NIRF। तो इसमें जो है सर्वश्रेष्ठ संस्थान के रूप में IIT Madras को मिला है प्रथम स्थान, और इसी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु को दूसरा स्थान मिला है, आईआईटी मुंबई को तीसरा स्थान मिला है। तो ये ध्यान रखिएगा, एकदम फैक्ट बेस्ड है, तो इसे याद करना है, इसको अलग-अलग श्रेणियों में आप बना लीजिए। तो शिक्षा मंत्री कौन है इस समय? धर्मेंद्र प्रधान है। तो भारतीय संस्थागत रैंकिंग ढांचा के छठे संस्करण में इंजीनियरिंग कॉलेजों को जो शीर्ष 10 संस्थाओं की सूची में 8 आईआईटी और 2 एनआईटी संस्थानों ने स्थान बनाया है। तो इस तरह से Indian Institute of Technology Madras has been ranked first in the category of overall institution in the Indian ranking of higher education institution 2021। यानी उच्च शिक्षण संस्थानों की बात की जाए तो उसमें भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास को प्रथम स्थान मिला है, और इन दिस कैटेगरी यानी इसी श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु को दूसरा और आईआईटी मुंबई को तीसरा स्थान और आईआईटी दिल्ली को चौथा स्थान तथा खड़गपुर को पांचवां स्थान मिला है। और संपूर्ण संस्थाओं की श्रेणी में अगर बात की जाए in the category of overall institution तो उसमें नई दिल्ली स्थित जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय यानी जेएनयू को नौवां स्थान और बीएचयू को वाराणसी में है स्थित 10वां स्थान प्राप्त हुआ है। तो in the Indian ranking of educational institution Indian Institute of Science got first place in the category of universities यानी विश्वविद्यालयों में, और Jawaharlal Nehru University New Delhi got second rank and BHU got third rank and Calcutta University got fourth rank. Educational institutional यानी शैक्षणिक संस्थानों की जो श्रेणी है उसमें यह है, अलग-अलग इनको याद करिएगा। In this Jamia Millia Islamia based in Delhi got the sixth position and Aligarh Muslim University 10th position. अब बात करते हैं इंजीनियरिंग कॉलेज की श्रेणी में, यानी रैंकिंग में इंजीनियरिंग कॉलेजों की श्रेणी में अगर बात किया जाए तो IIT Madras को प्रथम स्थान, आईआईटी दिल्ली को दूसरा, आईआईटी बॉम्बे को तीसरा, आईआईटी कानपुर को चौथा स्थान मिला है। अब बात करते हैं प्रबंधन संस्थानों की, यानी मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट में अगर बात की जाए तो अहमदाबाद को प्रथम, आईआईएम बेंगलुरु को दूसरा और आईआईएम कलकत्ता को तीसरा स्थान मिला है। तो कॉलेजों की श्रेणी में रैंकिंग में नई दिल्ली स्थित मिरांडा हाउस को प्रथम, Lady Shri Ram college for women को दूसरा, ये भी नई दिल्ली में है, और लोयोला कॉलेज चेन्नई को तीसरा स्थान मिला है, यानी कॉलेजों की श्रेणी में, ये भी ध्यान रखेंगे। वहीं मेडिकल कॉलेजों की श्रेणी में एम्स को प्रथम स्थान, जबकि चंडीगढ़ स्थित स्नातकोत्तर चिकित्सा शिक्षा अनुसंधान संस्थान को दूसरा और क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेल्लोर को तीसरा स्थान। और फार्मेसी कॉलेजों की श्रेणी में बात किया जाए तो दिल्ली स्थित जामिया हमदर्द को प्रथम स्थान है, पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ को दूसरा, बिरला प्रौद्योगिकी एवं विज्ञान संस्थान पिलानी को तीसरा स्थान मिला है। और आर्किटेक्चरल इंस्टीट्यूट में यानी वास्तुकला संस्थानों में तो आईआईटी रुड़की को फर्स्ट रैंक और राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कालीकट को दूसरा, आईआईटी खड़गपुर को तीसरा। तो ये पूरी तरह से क्या है, फैक्ट बेस्ड है, इसको अलग-अलग श्रेणियों में आप टॉप थ्री कम से कम याद रखिएगा। तो इस तरह से पहली बार शामिल किया गया अनुसंधान संस्थानों की श्रेणी में तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु प्रथम, IIT Madras को दूसरा स्थान मिला है। तो यह सारे आंकड़ों को ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं Ajit Doval launch INS Dhruv, India's first nuclear missile tracking ship. आज ही लॉन्च करने जा रहे हैं। भारत की तरफ से आने वाली न्यूक्लियर मिसाइलों को ट्रैक करके उन्हें दुश्मन की धरती पर ही खत्म करने वाला, इसका नाम क्या है, आईएनएस ध्रुव, ये ध्यान रखिएगा। तो the first nuclear missile tracking ship will join the Indian Navy's fleet, यानी यह पहला न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग जहाज है जो भारतीय नौसेना के बेड़े में शामिल हो रहा है। और इस जहाज की खास तौर पर चीन और पाकिस्तान की निगरानी हेतु इसे तैनात किया जा रहा है। तो इस तरह से भारत की रक्षा पंक्ति और मजबूत होगी। और national security adviser Ajit Doval will launch this ship in Visakhapatnam. तो ये विशाखापट्टनम कहाँ है? इट इज पोर्ट, यहां पर आंध्र प्रदेश में स्थित है, यहां पर लॉन्च करेंगे। तो यह ध्यान रखेंगे। और लॉन्चिंग समारोह में भी एडमिरल करमबीर सिंह, एनटीआरओ के अध्यक्ष अनिल दासमान भी मौजूद रहेंगे। और न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग जहाज को अपनी नौसेना के बेड़े में शामिल करने वाला भारत विश्व का छठवां देश हो गया है। यानी इससे पहले इसका डेवलपमेंट कर किया था किसने किसने, फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन, रूस व चीन के पास है। और आईएनएस ध्रुव का वजन करीब टेन थाउजेंड टन है और यह लंबी दूरी के रडार यानी long range radar, training antenna and advance electronic system से यह लैस है। The development of this ship is going to happen at a time when there has been a stir in the Indian Ocean from China and it's going on a surveillance mission. तो यह इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है।
और यह इसके साथ ही सर्विलांस सिस्टम के ऑपरेशन में जहाज को 14 मेगावाट बिजली की आवश्यकता होगी, तो यह खुद ही बनाने में सक्षम है। और इसकी जो लागत आई है 725 करोड़ रुपए। तो यह इसकी सब खासियतें हैं, इन्हें भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स में। China arm export come down after strictness by four countries including India, यानी भारत समेत चार देशों की कड़ी कार्रवाई के दौरान चीनी हथियारों का जो निर्यात है वह घट गया है। और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि एशियाई देशों के प्रति चीन की जो आक्रामक राजनीति है, यही कारण है कि यह देश इससे किनारा कर रहे हैं। तो earlier during 2004 to 13 it had increase this export almost 3 times, यानी 2004 से 13 के दौरान उसने अपने निर्यात को 3 गुना बढ़ाया था, लेकिन 14 से 18 के दौरान केवल 2.7% की वृद्धि हुई है। तो stock international peace research institute, जिसे सिप्री कहते हैं, ने इस रिपोर्ट में जानकारी दी है कि 10 प्रमुख हथियार आयातकों में से 4 यानी Bharat, Australia, South Korea, Vietnam ने राजनीतिक वजहों से चीन से आयात पर कठोर निर्णय लिए हैं। चीन को सर्वाधिक फायदा अपने यहाँ बने ड्रोन के, या ड्रोन का निर्यातक सबसे बड़ा है और इवन सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश भी है यह, तो यह भी ध्यान रखेंगे। और इस तरह से भविष्य में अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल्स को युद्ध का परिणाम तय करने वाले अस्त्र माना जा रहा है। तो इस तरह से यही वजह है कि अमेरिका भी काफी समय से वायु रक्षा तकनीक पर फिर से जोर दे रहा है। चीन में मिस्र, इराक, जॉर्डन, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात जैसे अरब देशों को सबसे ज्यादा यह ड्रोन निर्यात करता है। तो 2009 से 13 तक उसने केवल 2 देशों के ही 10 यूएसएवी निर्यात किए थे, लेकिन 2014 से 18 तक 13 देशों को एक सौ तिरपन यूएसएवी मुहैया करवाए हैं। तो यह सब आंकड़े हैं, इन्हें ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। आज हम बात करेंगे Zika virus. तो Zika virus according to World Health Organization, Zika virus disease is mainly caused by a virus spread by Aedes, Aedes मच्छर के काट, जैसे डेंगू एडीज एजिप्टी मच्छर के काटने से होता है, उसी तरह से यह Zika virus भी एडीज मच्छरों के द्वारा ही फैलता है। और दोस्तों जैसे वह दिन में काटता है, यह भी मच्छर दिन में ही काटता है। और Zika virus पहली बार जो आइडेंटिफाई किया गया था युगांडा में बंदरों में पहचाना गया था 1947 में। और ये युगांडा कहाँ है? अफ्रीका महाद्वीप में स्थित देश है, इसकी कैपिटल कंपाला है। तो इसके बाद 1952 में युगांडा और संयुक्त गणराज्य तंजानिया, ये भी अफ्रीका महाद्वीप में है, इसकी कैपिटल डोडोमा है, में मनुष्यों में इसकी पहचान की गई। तो इस तरह से Zika virus रोग का प्रकोप अफ्रीका, अमेरिका, एशिया, प्रशांत में भी दर्ज किया गया है। तो 1960 से 80 के दशक में अफ्रीका और एशिया में इसके मामले पाए गए। और Zika virus रोग का पहला प्रकोप 2000 में माइक्रोनेशिया के संघीय राज्य से दर्ज किया गया था। तो इस तरह 2013 में फ्रेंच पोलिनेशिया, ये समझ रहे हैं ना, पोलिनेशिया, माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया, इसको मानचित्र में देखिएगा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के उत्तर पश्चिम में स्थित है। यह प्रशांत महासागर में स्थित द्वीपीय देशों का समूह है, इसीलिए ओशिनिया कहते हैं। ओशिनिया किसे कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को ओशिनिया महाद्वीप क्यों कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के साथ साथ प्रशांत महासागर में स्थित द्वीपीय देशों के समूह को ओशिनिया कहा जाता है, जिसमें माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया, पॉलिनेशिया अलग अलग भागों में बचा हुआ है। तो इन मार्च 2015 ब्राजील ने में यह बीमारी जो है कह सकते हैं प्रकोप का रूप ली और अक्टूबर 2015 में ब्राजील ने Zika virus संक्रमण और माइक्रोसेफेली के बीच संबंध के बारे में जानकारी। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि अगर यह संक्रमण से संक्रमित हो गया तो बच्चे में उसके जो माइक्रोसेफेली का मतलब क्या हुआ, उसका सिर बहुत छोटा हो जाता है, का प्रभाव पड़ता है। इवन जो है गर्भ में ही बच्चा जो है जन्म लेने से पहले ही मर जाता है और यह तो जन्म लेने के बाद भी, तो इस तरह की समस्याएं होती हैं इसके संक्रमण से। तो इस तरह से छियासी देशों और क्षेत्रों में जहां मच्छरों से Zika virus संक्रमण मिले हैं, तो यह अमेरिका, अफ्रीका, दुनिया में सब जगह यह फैल गया। और Zika virus की जो अवधि होती है थ्री टू फोर्टीन डेज का अनुमान लगाया जाता है। और इस तरह से symptom are usually mild including fever, rashes, conjunctivitis, muscles and joint pain, यह सब फील होता है, हेडेक। तो यह दो से सात दिनों में दिखाई देने लगता है। और Zika virus मुख्यतः उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में एडीज। अब देखिए उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों यानी ट्रॉपिकल रीजन में सारी बीमारियां यही विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा के बीच से ही तो निकलती हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ का मौसम आर्द्र होता है, तो यहाँ पर मच्छर या कीट पतंगे डेवलप होने के चांसेस बहुत होते हैं। जैसे अपने यहाँ उत्तर प्रदेश का गोरखपुर रीजन क्या है, यह तराई रीजन के अंतर्गत आता है। यही कारण है देखिए वहाँ जापानी एंसेफेलाइटिस, मलेरिया, ये सब बीमारियां बहुत तेजी से फैलती हैं। तो कह सकते हैं ये वही मच्छर हैं जो डेंगू, चिकनगुनिया और पीला बुखार फैलाते हैं। तो यह Zika virus के बारे में ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं various national international personality news में। Indian origin Hemant Dhanaji appointed जज of the Supreme Court of Australia. तो ये पहले ऐसे भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई नागरिक हो गए हैं जो कि New South Wales Supreme Court के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त हुए हैं। तो वह पहले भारतीय मूल के पहले ऑस्ट्रेलियाई बन गए हैं और 1990 में ही उन्होंने लॉ प्रैक्टिस शुरू की थी। तो इनके पास तीन दशकों से अधिक का कानून का अनुभव है और इस तरह से भारत और कह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया के बीच संबंधों में प्रगाढ़ता में यह एक पॉइंट और जुड़ जाता है। तो टू प्लस टू वार्ता जो कि होने वाली है, टू प्लस टू वार्ता 11 सितंबर को। तो इस तरह से भारत चाहे शिक्षा के क्षेत्र, अर्थ जगत में हो, चाहे समुद्री सुरक्षा के क्षेत्र में हो, हर जगह कदम से कदम मिलाकर भारत के साथ संबंधों में प्रगाढ़ता ला रहा है। तो ये टू प्लस टू का मतलब क्या हुआ, यानी रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री, यानी दोनों देशों के दो दो मंत्री, यानी हमारे देश के जैसे रक्षा मंत्री एस जयशंकर और राजनाथ सिंह, उसी तरह ऑस्ट्रेलिया के रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री के साथ यह वार्ता होती है। तो इसी को टू प्लस टू वार्ता मंत्री परिषद डायलॉग कहा जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों उत्तराखंड के नए राज्यपाल यानी new governor of Uttarakhand retired lieutenant general Gurmeet Singh को बनाया गया है। चूंकि 8 सितंबर को ही उत्तराखंड की राज्यपाल बेबी रानी मौर्य ने इस्तीफा दे दिया है, उनकी जगह इन्हें बनाया गया है। Apart from this, Tamil Nadu governor Banwarilal Purohit has been made the governor of Punjab, while R N Ravi will be the new governor of Tamil Nadu. तो ये भी ध्यान रखेंगे, यह परिवर्तन हुआ है। इसी तरह असम के राज्यपाल जगदीश मुखी को नागालैंड के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार भी दिया गया है। अब बढ़ते हैं बुक्स एंड अवार्ड्स में। तो आज हम बात करेंगे two Indian also made it to the list of 50 teachers for the global teacher prize 2021। तो यह ग्लोबल टीचर प्राइज 2021 की 50 शिक्षकों की सूची में दो भारतीयों ने भी स्थान बनाया है। तो इसमें सात करोड़ पैंतीस लाख की राशि मिलती है, यानी 10 लाख डॉलर की राशि मिलती है कि ग्लोबल टीचर प्राइज में जो है 2021 के लिए दो भारतीयों ने इसमें जगह बनाई है। और इस सूची में बिहार के भागलपुर के गणित के शिक्षक हैं सत्यम मिश्रा और हैदराबाद में सामाजिक अध्ययन, अंग्रेजी और गणित की शिक्षिका मेघना मुसुनुरी यह इसमें शामिल हैं। तो यह ध्यान रखेंगे। और यह वर्की फाउंडेशन के संस्थापक सन्नी वर्की ने कहा कि केवल शिक्षा को प्राथमिकता देकर ही हम सभी अपने कल की रक्षा कर सकते हैं। तो यह 121 देशों से 8000 से अधिक नामांकन और आवेदन आए थे। किसके द्वारा? वर्की फाउंडेशन द्वारा यह आयोजित किया गया था और इसमें यूनेस्को की भी पार्टिसिपेशन थी। तो इस तरह से यह ध्यान रखेंगे। और इसके साथ ही पहली बार शुरू किया गया है check dot O R G global student prize में भी 50 छात्रों की सूची में 4 भारतीय छात्रों के नाम शामिल हैं। इसमें भी एक लाख डॉलर की राशि दी जाएगी। तो यह चारों नाम हैं नई दिल्ली से वास्तुकला के 21 वर्षीय छात्र कैफ अली, आईआईएम अहमदाबाद के 23 वर्षीय एमबीए छात्र आयुष गुप्ता, झारखंड की 17 वर्षीय सीमा कुमारी और हरियाणा के केंद्रीय विश्वविद्यालय के 24 वर्षीय छात्र विपिन कुमार शर्मा भी शामिल हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। Ford company will no longer make cars in India.
दोस्तों, फोर्ड कंपनी अब भारत से जा रही है। उसने फैसला ले लिया है कि अब भारत में कार नहीं बनाएगी और यह अमेरिका की कार कंपनी है। फोर्ड कंपनी अब भारत में कारें नहीं बनाएगी। भारत सरकार की मेक इन इंडिया योजना को कह सकते हैं कि एक बड़ा झटका है, क्योंकि इससे पहले भी दो और कंपनियां ऐसा कर चुकी हैं। इस साल मतलब पिछले साल ही हार्ली डेविडसन ने भी यह फैसला लिया था और 2017 में जनरल मोटर्स ने भी भारत को छोड़ दिया। तो फोर्ड ने कहा है कि पिछले 10 साल से उसे 2 अरब डॉलर से ज़्यादा का नुकसान हुआ है। यही कारण है कि वह यहाँ से अब जाने की बात कर रही है। लेकिन इससे कम से कम 4000 कर्मचारी प्रभावित होंगे। और यह फोर्ड 1990 के दशक में ही भारत में प्रवेश किया था और उसे लगा था कि वह भारत में एक अपना मुकाम स्थापित करेगी, लेकिन यह नहीं कर पाई और भारत में कार बनाकर अमेरिका निर्यात करने वाली यह एकमात्र कंपनी थी फोर्ड। तो यह भी ध्यान रखेंगे। और अब लाभ का समय आया तो यह वापस जा रही है। अब बढ़ते हैं स्पोर्ट न्यूज में। BWF cancel Syed Modi international badminton tournament, यानी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट ने रद्द कर दिया सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट या सुपर 300 टूर्नामेंट। तो यह जो है कोरोना की वजह से इसको रद्द कर दिया गया है और यह लखनऊ में 12 से 17 अक्टूबर तक खेला जाना था, लेकिन ड्यू टू कोविड कई और जैसे China Open, Japan Open, Fuzhou China Open, Hong Kong Open जैसे महत्वपूर्ण टूर्नामेंट भी वैश्विक संकट के कारण रद्द कर दिए गए थे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Lionel Messi hits hattrick against Bolivia. Lionel Messi हमेशा खबरों में छाए रहते हैं, महान फुटबॉल खिलाड़ी हैं, अर्जेंटीना के हैं और उन्होंने बोलीविया के खिलाफ फीफा विश्व कप क्वालिफायर मैच में हैट्रिक जमाते हुए, तो फुटबॉल के महान खिलाड़ी हुआ करते थे पहले, उनको जो है इन्होंने पीछे छोड़ दिया है। तो with this hattrick Messi now hold the record for most goal scored by South America in international matches, यानी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के यह सबसे बड़े रिकॉर्डधारी हो गए हैं और 79 गोल, इससे पहले पेले का 77 गोल था, तो 3 गोल इन्होंने कर और इराक के हुसैन सईद के 78 गोल करने के रिकॉर्ड को भी ध्वस्त कर दिया है। तो इस तरह से वह जो है कह सकते हैं कि बोलिविया और ये जो चल रहा है मैच, इसमें उन्होंने हैट्रिक लगाई। और ओवरऑल अगर बात किया जाए, मैसी इंटरनेशनल फुटबॉल में सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ियों की लिस्ट में छठे नंबर पर पहुंच गए हैं। यानी इससे पहले अल्देई 109, मुख्तार डहारी 89, फेरेंक पुस्कास 84,
गॉडफ्रे चितलू 79 गोल का नंबर आता है। तो इस तरह से ये ध्यान रखेंगे। और अभी कुछ दिन पहले ही क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने 111 गोल कर कर प्रथम स्थान पर काबिज हुए, उन्होंने अल्देई को पीछे छोड़ा था, ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट डेज में। वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे है आज, यानी 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया जाता है। देख रहे हैं कि कोरोना नामक इस वैश्विक महामारी में भारत ही नहीं विश्व के देशों में अवसाद से ग्रसित हो गए हैं लोग, और लोगों के नौकरियों जा, नौकरियों के जाने का दुख, बहुत सारी समस्याओं की वजह से आत्महत्या कर लेते हैं। तो इस तरह की खबरें आती रहती हैं, जैसे छात्र परीक्षाओं में देरी की वजह से कितने छात्र सुसाइड कर लेते हैं, आर्थिक तंगी की वजह से सुसाइड कर लेते हैं। तो उसी पर जागरूकता अभियान के तहत 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया जाता है। और इस दिन की शुरुआत 10 सितंबर 2003 को international association for suicide prevention और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मिलकर एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश आत्महत्याओं को रोका जा सकता है कि देने के लिए किया था। और 2004 में डब्ल्यू एच ओ औपचारिक रूप से इस आयोजन को फिर से सह प्रायोजक के रूप में सहमत हो गया। और इस तरह से 60 से अधिक देशों में सैकड़ों कार्यक्रम आयोजित करता है इस दिवस पर। और इस बार का जो थीम है बिल्डिंग होप थ्रू एक्शन, यानी कार्रवाई के माध्यम से आशा बनाना। अब बढ़ते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में। आज हम बात करेंगे भारत के रेशम उद्योग की। तो भारत प्राकृतिक रेशम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है और विश्व का एकमात्र ऐसा देश है जो रेशम की पांचों किस्मों को भारत उत्पादन करता है। शहतूत, तसर, ओक टसर, उष्णकटिबंधीय टसर, एरी, मूंगा, यह सब का वह उत्पादन करता है। तो मध्य युगीन काल से इस उद्योग को संरक्षण मिला था और रेशम उद्योग एक प्रमुख कुटीर उद्योगों में से एक है। तो द कह सकते हैं कच्चा रेशम बनाने के लिए रेशम के कीटों का पालन, रेशम उत्पादन या रेशम कीट पालन, इसे सेरीकल्चर कहते हैं। तो रेशम कीट कुछ विशेष खाद्य पौधों पर पलते हैं और अपने जीवन को बनाए रखने के लिए सुरक्षा कवच यानी प्रोटेक्टिव शील्ड के रूप में कोकून को कोकून का यह निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं? कोकून का। और रेशम कीट का जो जीवन चक्र होता है, देयर आर 4 स्टेजेस। इसमें क्या होता है, पहले एग बनता है, फिर इल्ली जिसे कैटरपिलर कहते हैं, फिर प्यूपा होता है और मोथ लास्ट में होता है चौथे चरण में। तो in order to obtain silk the cocoon stage in its life cycle is interrupted, from which the silk of commercial importance is extracted and it is used in the weaving of cloth. तो इस तरह से वस्त्र की बुनाई में इसका प्रयोग किया जाता है। कोकून के चरण पर रोक लगाकर इसमें से निकाला जाता है पेड़ों पर। और इसके अंतर्गत रेशम के कीड़े पालने के लिए शाहतूत, गूलर, पलास आदि के वृक्ष लगाना, कीड़े पालना, रेशम को साफ करना, सूत बनाना, कपड़ा बुनना आदि कार्य शामिल होता है। और भारत में जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वह कर्नाटक है। यह भारत में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है और हर साल औसतन 8200 मीट्रिक टन रेशम का उत्पादन करता है। और इसके प्रमुख जो केंद्र हैं, तुमकुर है, डोडबालपुर है, बेंगलोर है, मैसूर है, मैसूर सिल्क सुना होगा। इसी तरह से तमिलनाडु में भी धर्मपुरम, सलेम, कोयम्बटूर, तिरुनेलवेली में भी है और पश्चिम बंगाल में मालदा, मुर्शिदाबाद, बांकुरा में है। इसी तरह से जो है आंध्र प्रदेश में करीमनगर, वारंगल, महबूबनगर, कुरनूल, ओंगोल, आदिलाबाद, धर्मवरम, हिंदूपुर, पोचमपल्ली में भी यह उत्पादन होता है। बिहार के कटिहार और भागलपुर में भी इसका उत्पादन किया जाता है। तो यह था, इसको मानचित्र में देखेंगे तो इस तरह से देख रहे हैं ना, मलबरी, टसर, एरी, मूंगा। तो यह चित्र के आधार पर देखेंगे तो कहाँ कहाँ इसका उत्पादन होता है। जैसे देख रहे हैं पीले में मूंगा जो है, यहाँ पर टसर देख रहे हैं ना, टसर भी होता है। तो इस तरह से यहाँ पर मलबरी सबसे ज़्यादा ये कर्नाटक वाले क्षेत्र में होता है। तो इस चित्र के आधार पर देखेंगे तो और आसान हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आंसर। कल के आंसर में आप लोग इसको जरूर मिला लीजिएगा और देखिएगा, हालांकि काफ़ी लोगों ने उत्तर सही दिया है और इसको मिला करके जो भी किसी की गलती हुई उसे ठीक कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही सुंदर उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं साई तेजा डुग्गी, जेबुन निशान अजमेरा, स्वाति सिंह, नीलम पांडे, विनोद जायसवाल, अरुणा सिंह, स्नेहा शर्मा, रवि पटेल, ज्योति गर्ग, आशिक हुसैन, श्रवण खालिंग, रेणु बाला, मंटू कुमार, नितेश फरकाडे, एस कुंदन, नाइम अंसारी, वान्या। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। तो आप लोगों के सामने पहला प्रश्न है, which institute has got the first place in annual Indian ranking by the Ministry of Education? IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Bengaluru, IIT Madras. And next question है, which country has become the world's largest combat drone producer and exporter? यानी लड़ाकू ड्रोन उत्पादक और निर्यातक देश कौन बन गया है विश्व का सबसे बड़ा? अमेरिका, जापान, चीन या जर्मनी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Zika virus was first identified in monkeys of which country in 1947? तो कब पहचाना गया था 1947 में, किस देश में? सूडान में, युगांडा में, ब्राजील में या थाईलैंड में? नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the new governor of Uttarakhand? R N Ravi, Kalraj Mishra, Gurmeet Singh, Banwari Lal Purohit. And next question है, how many Indians have made it to the list of top 50 teachers announced for the Global Teacher Prize 2021? तो इसमें एक लोगों को मिला है, दो लोगों को मिला है कि तीन लोगों को मिला है कि चार लोगों को। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Ford car company which will no longer make cars in India belongs to which country? Germany, America, Britain, South Korea. And next question है, Syed Modi International Super 300 tournament which has been cancelled this year is related to which sport?
यह कौन सा टूर्नामेंट है? टेनिस, बैडमिंटन, बिलियर्ड या table tennis. And next question है Lionel Messi is the football player of which country? किस देश के खिलाड़ी हैं? ब्राजील, बोलिविया, अर्जेंटीना या चिली। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है when is world suicide prevention day observe? 5 September, seventh, ninth and tenth. And last question है which is the leading state in the production of silk in India? Bharat में रेशम के उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य कौन है? गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का भी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। Thank you दोस्तों।